तो दोस्तो हमने इस sodi m metal के साथ बहुत सारे experiment किये और उन सबी विडियो को आप समने बहुत सारा प्यार दिया आपने हमारे विडियो को लाइक किया अपने दोस्तों के साथ शेर किया और उससे जरूरी बात है कि आप में से बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट में मुझे से पूछा कि आपने इस Soda Metal को कहा से खरीदा, कितने में खरीदा, कैसे खरीदा और इस Soda Metal को खरीदने के लिए क्या कोई license की भी जरूरत परती है तो इस वीडियो को पूरा देखिए और इस वीडियो को अभी से लाइक कीजिए क्योंकि मैं आप सब के लिए इतना सब कुछ करता रहता हूँ तो चलिए बिना कोई देरी की वीडियो को शुरू करते हैं तो आपको भी इस सोडे मेटल को खरीदने या फिर इसका इस्तिमाल करने के लिए किसी भी लाइसेंस की जरूरत नहीं है और इसकी प्राइज 1KJ की लगबग 3,000 रुपए के आसपास है और आप इस सोडे मेटल को आपके पास के केमिकल स्टोर से बड़ी आसानी से खरीद सकते हो और आपके आसपास कोई भी केमिकल स्टोर नहीं है तो आप Amazon से ऑनलाइन इसे बड़ी आसानी से खरीद सकते हो तो बड़ी आसानी से Amazon से इस Sodium Metal को कैसी खरीद ना है वो चले मैं आपको समझाता हूँ सिदा मोबाल स्क्रीन पर तो मोबाल स्क्रीन पर आने के बाद सबसे पहले आप अपना Amazon एप ओपन किजिए फिर यहाँ पर आप सेंपली Sodium Metal सर्च किजिए और फिर आपको स्क्रोल डाउन करना है और यहाँ पर आप 2 प्रोड़ॉट्ट देख सकते हो जिसे मैं हाइलाइट करके आपको दिखा रहा हूँ इन्यों को आप आप आउर्डर कर सकते हो 25 ग्रैम Sodium का डबबा आपको 199 रुपए में और 100 ग्रैम Sodium का डबबा आपको 370 रुपए में मिलेगा फिर भी आपके मन में कोई भी सवाल हो तो उसे आप कमेंट सेक्षन में पोच सकते हो मेरे दिवह जानकर अगर आपको अच्छे लगी तो विडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर पहले बार आया है तो चैनल को सबस्क्राइब कीजिए तो चलिए मिलते हैं नेक्स टुडियो में